परिचय राहूल अपने घर की छट की बालकनी में बैठा हुआ है वह वाहन पार्क करने वाले स्थान पर खड़े स्कूटर और कारों की संख्याओं को गिनने में व्यस्थ है वह पताता है कि स्कूटरों की संख्या कारों की संख्या से अधिक है इस सथ्याय में आप बड़ी और छोटी संख्याओं को जानेंगे आओ सीखें दस से बीस तक की संख्याओं लिखना बड़ी तथा छोटी संख्याओं का पता लगाना क्रम सूजक संख्याओं को पहचाना दस से बीस तक की संख्याओं इन रंगीन केंदूं को देखें आओ, हम इन्हें गिंते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छै, साथ, आठ और नौ आओ, हम एक और जोड़ते हैं हमारे पास दस केंदे हैं नौ और एक मिलकर दस होते हैं आओ, हम इन गेंदों को एक बाल्टी में डालते हैं अब हमारे पास दस गेंदों का एक समो है एक नई बाल्टी लेते हैं इसमें एक गेंद डालते हैं अब हमारे पास दस गेंदों का एक समो हो और एक गेंद है दस और एक मिलकर ग्यारा होते हैं दूसरी बाल्टी में एक और गेंद डालते हैं अब हमारे पास दस गेंदों का एक समू और दो गेंदे हैं दस का समू हूँ और दो मिलकर बारा होते हैं दूसरी बाल्टी में एक और गेंद डालते हैं दस का समू और तीन मिलकर तेरा होते हैं 10 का समूह और 4 मिलकर 14 होते हैं 10 से 20 तक की संख्याएं 10 का समूह और 5 मिलकर 15 होते हैं 10 का समूह और 6 मिलकर 16 होते हैं 10 का समूह और 7 मिलकर 17 होते हैं 10 का समू और 8 मिलकर 18 होते हैं 10 का समू और 9 मिलकर 19 होते हैं दहाई और इकाई का समू इन पके केलों को देखें ये कितने अच्छे देखते हैं अओ हम इने 10 के समू में बाढ़ते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छै, साथ, आठ, नौ और दस हम दस के एक समू को गिन चुके हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छै, साथ, आठ, नौ, दस एक और दस का समू बन गया अब हमारे पास दो समू हैं जिसमें से प्रतेक में दस के ले हैं दस के दो समू मिलकर बीस होते हैं कम और स्यादा इन दो चित्रों को देखे इन में से किसमें ज्यादा चुडिया है अगर आप देखें तो पाएंगे कि पहले चित्र में तीन चुडिया है जबकि दूसरे चित्र में पांच चुडिया है इसे देखकर हम बता सकते हैं कि दूसरे चित्र में पहले चित्र से ज्यादा चड़िया हैं। आए दो और चित्रों को देखते हैं। उल्टी तरफ के चित्र में शर्मा का परिवार है तथा सीधी तरफ के चित्र में पांडे का परिवार है। अब बताईए कि इन में से किसके परिवार में ज्यादा सदस्य हैं। अगर हम दोनों परिवारों के सदस्यों की करना करें, तो हमें पता चलेगा कि शर्मा के परिवार में साथ सदस्य हैं, जबकि पांडे के परिवार में पांच सदस्य हैं। इससे हमें पता चलता है कि शर् पर क्लिक करें, जिसमें अधिक बल्ब हैं। चोटी और बड़ी संख्याएं। याद रखें कि शर्मा परिवार में साथ और पांडे परिवार में पांच सदसे हैं। इसका मतलब है कि संख्या साथ, संख्या पांच से बड़ी है। इस तरह हम कह सकते हैं कि बात में आने वाली संख्याएं पहले आने वाली संख्याओं से बड़ी होती है। संख्या चार, संख्या दू से बड़ी है। संख्या पंधरा, संख्या दस से बड़ी है। आओ, अब हम इस उधारन को दूसरी तरह से देखते हैं। पांडे परिवार में कमसदत से हैं इसका मतलब है कि संख्या 5 संख्या 7 से छोटी है इस तरह हम कह सकते हैं कि बाद में आने वाली संख्याओं से पहले आने वाली संख्याएं छोटी होती है संख्या 2, संख्या 4 से छोटी है संख्या 10, संख्या 15 से छोटी है क्रम सूचक संख्याए इन लोगों को देखें ये दूत खरीदने के लिए एक बंक्ती में खड़े हुए है स्थान एक पर खड़ा व्यक्ती पहला है स्थान दो पर खड़ा वेक्ती दूसरा है स्थान तीन पर खड़ा वेक्ती तीसरा है स्थान चार पर खड़ा वेक्ती चौथा है स्थान पांच पर खड़ा वेक्ती पांचवा है स्थान चै पर खड़ा वेक्ती छटवा है स्थान साथ पर खड़ा व्यक्ती साथवां है स्थान आठ पर खड़ा व्यक्ती आठवां है स्थान नौ पर खड़ा व्यक्ती नवां है स्थान दस पर खड़ा व्यक्ती दसवां है हमने क्या चर्चा की? दस के दो समुह मिलकर बीज बनाते हैं पहले आने वाली संख्याएं बाद में आने वाली संख्याओं से चोटी होती हैं.